Hello friends, welcome to my channel, this is Vasu. चलिए देखते हैं कल मार्केट काउंट हम कर सकता है, कौन सा स्टॉक हम ट्रेड कर सकते हैं, उसके पीछे का लॉजिक क्या है। बहुत ही इंटरेस्टिंग मार्केट था। फ्लैट खुलने के बाद कल हम लोग डिस्कशन किए थे, यहाँ से अगर थोड़ा वेट करता है तो ये नीचे की तरफ थोड़ा सा सिंक हो सकता है या फिर फ्लैट खुलने के बाद थोड़ा सा सेल ऑफ आ सकता है। पहले ही कैंडल के अंदर दो सौ ढाई सौ पॉइंट जाने के बाद दो कैंडल के अंदर बहुत सारे लोगों का ऐसा हिट हुआ होगा। जितने लोग सेल किए होंगे, अगर प्रॉफिट बुक नहीं किए होंगे तो रिवर्सल में हिट हुआ होगा, इतने लोग फिर से सेल किए होंगे, हो सकता है कि नहीं ये जो पुल बैक आया उसमें ही उन लोग एसएल हिट हुआ होगा। It's fine, क्योंकि आज फिन nifty एक्सपायरी भी था तो हो सकता है कि नहीं थोड़ा सा वॉलेटिलिटी थी मार्केट के अंदर। अभी हम लोग का प्लान ऑफ एक्शन क्या होना चाहिए, एक्जैक्टली हम लोग जो लाइव ट्रेड प्लान किए थे यहाँ पे हम लोगों ने प्लान किया था कि नहीं डब्ल्यू पैटर्न है, ये लेवल सारे 400 लेवल एक सार बाइंग लेवल होगा एंड इसके ऊपर भी एक स्विंग बनाया तो बहुत अच्छा मोमेंटम दिया, दो ही कैंडल के अंदर बहुत अच्छा टारगेट मिला। उसके बाद कुछ खास मोमेंटम नहीं रहा। जितने लोग वीडियो नहीं देखे हैं लाइव ट्रेडिंग का, आप लोग वीडियो में चेक कर सकते हो, प्रीव्यू आज ही मैंने डाला था, आप लोग देख सकते हो इसके अंदर कहाँ पे हम लोग का प्लान था, किस तरीके से ट्रेड किया। अभी अगर हम लोग डेली चार्ट्स के अंदर देखेंगे, market no doubt continue selling pressure में आ रहा है। इंपॉर्टेंट जो रेजिस्टेंस था, सॉरी सपोर्ट था, उसके नीचे ये ट्रेड कर रहा है नो डाउट। अभी बाइंग सिनेरियो में नहीं है, लेकिन बहुत सारे लोगों के माइंड में ये होगा इतना सेल ऑफ आने के बाद एक पुल बैक आ जाए, तो यहाँ से पुल बैक आने का चांसेस है नो डाउट। लेकिन जितने लोग सेलर होंगे ये सोच रहे होंगे कि नहीं इतना जल्दी ये लेवल छोड़ के निकल जाए तो अच्छा होगा, क्योंकि ये सारे लेवल पे बायर्स थे, तो जितना जल्दी इसके नीचे निकल आए तो फिर बायर और ट्राई नहीं करेंगे। तो कल का दिन थोड़ा सा इंटरेस्टिंग रहेगा अगर मैं एक्सपायरी प्रोबेबिलिटी बात करूँ, क्योंकि एक दिन के बाद एक्सपायरी होने वाला है। तो जनरली दो एक्सपायरी से अगर आप लोग देखोगे market continuously slow and steady नीचे की तरफ आ रहा था। तो अगर कल मार्केट होल्ड करता है और हम लोग ये सोचते हैं कि नहीं थर्सडे के दिन मार्केट गिरेगा, प्रोबेबिलिटी के हिसाब से चांसेस कम है, क्योंकि लास्ट दो एक्सपायरी से ऑलरेडी मार्केट नीचे की तरफ सिंक हो रहा है और मतलब ठीक ठाक प्रॉफिट दिया है, तीन सौ, साढ़े तीन सौ, दो सौ इस तरीके का सेल ऑफ आया है। तो कल थोड़ा सा पता नहीं, मुझे डाउटफुल लग रहा है कि नहीं अगर ये रिकवर होना होगा। चलिए हम लोग देखते हैं, क्योंकि थोड़ा सा कंटिन्यूस पैटर्न है। कल भी मैंने आपको एक पॉइंट बताया था कि नहीं मार्केट कंटिन्यूस पैटर्न बना सकता है, इस तरीके का कुछ पैटर्न आप लोगों को देखने मिल सकता है। एक्जैक्टली सिमिलर हम लोगों ने एक्सपेक्ट किया था कि नहीं हाँ इस तरीके का पॉज कैंडल बनाएगा, उसी हिसाब से हम लोग ट्रेड करेंगे। अभी देखिए लेट द प्राइस डिसाइड, जितना भी आप लोग कन्विंस्ड हो कि नहीं हाँ मेरे ख्याल से अगर मार्केट इसके नीचे जब तक नहीं आता तब तक हम लोग सेल नहीं करेंगे। समवेयर अराउंड 39,300 के नीचे अगर एक 15 मिनट का कैंडल क्लोज करता है तभी एक अच्छा लेवल रहेगा हम लोगों को सेल करने के लिए। इसके नीचे अगर खुलता है तो मैं हेजिटेट नहीं करूंगा सेल करने के लिए। मेरे लिए मोमेंटम पॉज फिर कंटिन्यूशन, तो ये मैं प्लान करूंगा। लेकिन बस डेली चार्ट्स के अंदर स्ट्रेच हो चुका है, लेकिन ये बेस्ट एरिया है सेलर को कंटिन्यू मोमेंटम करने के लिए। अगर बायर स्ट्रांग है या फिर बायर यहाँ से मार्केट को ऊपर लेना चाहते हैं या फिर कुछ गुड न्यूज अगर आने वाला है तो इससे अच्छा पैटर्न और हो नहीं सकता। तो हम लोगों का कल ट्रेड मिलेगा हंड्रेड परसेंट, लेकिन गैप अप खुलता है गैप डाउन खुलता है ये थोड़ा सा नोटिसेबल होगा।
अगर फ्लैट खुलता है या फिर थोड़ा सा गैप डाउन खुल के फिर से क्रॉस करता है 39,500, ये लेवल इंटरेस्टिंग रहेगा। क्रॉस करते ही साथ हम लोग बाई कर सकते हैं, पचास साठ रुपये स्टॉप लॉस रहेगा। पहला टारगेट हम लोग का 39,750 से लेकर 800 रहेगा। लेकिन अगर 39,300 के नीचे कैंडल क्लोज किया तो फिर मैं यहाँ पे और बाइंग के लिए वेट नहीं करूँगा, मैं बस सेलिंग के लिए प्लान करूँगा और एग्रेसिव सेलिंग के लिए ही रहेगा। कल जिस तरीके से मार्केट प्ले अराउंड हुआ है, अगर कल गैप डाउन खुलता है या फिर 39,300 के आसपास अगर खुलता है तो फिर से हम लोग को 39,000 लेवल देखने मिल सकता है। और 39,000 लेवल टच होने के बाद मेरा स्टॉप लॉस अगर लेट्स इमेजिन 300 या 350 में अगर मैं शॉर्ट किया हूँ, ये 39,000 आने के बाद मैं ट्रेल कर लूँगा 300, मार्केट को थोड़ा 200-250 पॉइंट स्पेस दूंगा एंड उसके बाद ये फिर कंटिन्यू जा सकता है। तो कल एक अच्छा टाइम है मार्केट के पास अगर इसको मूव करना है। हाँ, विक्स भी बहुत ही इंटरेस्टिंग चार्ट पैटर्न बनाया है, सिक्सटी सेवनटीन रुपीज़ के आसपास चल रहा है, अभी अपने आप को होल्ड कर रहा है। कल अगर नीचे गिरता है तो विक्स और बढ़ेगा, कल अगर रिकवर होता है तो विक्स फिर से कम हो जाएगा। ये 2-3 महीने से इसी तरीके का पैटर्न चल रहा है। अगर आप लोग देखोगे तो यहाँ पे ब्रेकआउट हुआ है, तो मेरे लिए ये चार्ट पैटर्न ब्रेकआउट हुआ है, तो मेरा टारगेट थोड़ा सा नो डाउट बड़ा ही रहेगा। लेकिन 3-4 दिन से सेलअप के बाद थोड़ा सा हाथ नहीं जाता सेलअप करने के लिए। मेरे हाथ में अभी कोई भी पोजीशन नहीं है, कल ही मैं डिसाइड करूंगा। अगर मार्केट मुझे बोल रहा है कि नहीं 39,300 के नीचे मैं जा रहा हूं और मैं वहां सेल करूंगा और 100 रुपये का या 150 रुपये का एसएल रहेगा, अगर एसएल हिट होता है वेल एंड गुड, मैं रिवर्स पोजीशन नहीं करूंगा या कल बाइंग के लिए ट्रेड नहीं करूंगा। क्योंकि जनरली क्या होता है, एक्सपायरी अगर आप लोग देखोगे 2-3 एक्सपायरी के बाद एक साइडवेज मार्केट या फिर पॉज मार्केट मिलता है। हो सकता है कि नहीं कल सेल ऑफ आ जाए और थर्सडे के दिन रिकवर हो जाए, तो ये प्रोबेबिलिटी आर वेरी है। तो कल थोड़ा सा वेट करते हैं किस तरीके से, थोड़ा सा मैं बियरिशनेस अभी भी है, लेकिन कल अगर प्राइस नहीं मिलता है एंड 39,500 के ऊपर निकल जा रहा है तो कुछ क्वांटिटी में परचेस भी कर सकता हूँ। जैसे आपने बोला कि नहीं मेरे पास कोई पोजीशन अभी नहीं है, लेकिन 300 के नीचे मैं फिर बियरिश बन जाऊंगा। तो चलिए अभी हम लोग nifty देख लेते हैं। nifty अगर देखेंगे still it's in negative zone में क्लोज हुआ है। अगर इसको आप देखोगे तो स्लो एंड स्टडी, जहाँ यहाँ पे जो पैटर्न था समवेयर अराउंड इसी रेंज के आसपास ये पैटर्न चल रहा था, इसके नीचे ही क्लोज करना स्टार्ट कर दिया है। तो एनी पुल बैक लोग रेडी रहेंगे सेल करने के लिए। तो यहाँ से अगर कंटिन्यू आता है फिर 16,800, 17,000 ये सारे साइकोलॉजी लेवल है। तो हो सकता है कि नहीं कल भी हम लोग को एक सेल अप देखने के लिए मिले, लेकिन कहीं ना कहीं रिवर्सल भी आ सकता है, इसका हम लोग प्लान करेंगे। लेकिन आप अगर देखोगे आज एक अच्छा रिवर्सल आया था, ये रिवर्सल देखने के बाद इमीडिएटली सेलिंग आया, तो थोड़ा सा डाउटफुल है कि नहीं अब कब तक मार्केट मतलब हायर लेवल पे वेट नहीं करेगा। आप देख रहे होंगे 17,200 टच करते साथ किस तरह सिंगल कैंडल के अंदर शार्पली सेल ऑफ आ रहा है। दैट मीन्स हम लोग अगर बाइंग करेंगे somewhere around let the market first comes to 17,150, इस लेवल तक पहुंचने दीजिए। अगर यहाँ पे कुछ मिल रहा है हम लोग 50-60 रुपए का स्टॉप लॉस डाल के बाई कर सकते हैं।
अगर यहाँ पे इतने लोग सेल किए होंगे उनका स्टॉप लॉस हिट होगा तो एक मोमेंटम आ सकता है। अगर ये लेवल नहीं आता है तो मैं बाइंग करने के लिए पसंद नहीं करूंगा। इंट्राडे के अंदर रिवर्सल एंड ऑल ये प्लान कर सकते हैं, लेकिन लॉन्गर टारगेट के लिए प्लान नहीं कर सकते। तो कल के लिए हम लोग का लेवल रहेगा 17,150 के ऊपर। एंड एनी केस अगर ये फिर से सेवनटीन थाउजेंड जीरो टेन या ट्वेंटी ये लेवल ब्रेक करता है, एनी टाइम अगर ब्रेक करता है तो चांसेस है फिर से हम लोग को नया स्विंग देखने के लिए मिले, एक सेल ऑफ देखने के लिए मिले। तो प्राइस को डिसाइड करने दीजिए क्या ये लेवल आ रहा है, तो कल एसएल हिट होने का चांसेस आर वेरी हाई, क्योंकि वॉलेटिलिटी हो सकता है, लेकिन स्टिल जिस लेवल पे खुला है सेलिंग जोन पे है, लेकिन थोड़ा सा स्ट्रेच हो चुका है। तो दोनों ही केस के अंदर हम लोग प्लान कर चुके हैं। अगर 120, 130 इस तरीके का मिलता है हम लोग बाइंग प्लान करेंगे। ये वॉलेटिलिटी एरिया हम लोग टच नहीं करेंगे, लेट इट कम्स टू 150 या फिर ये 17,1020 ब्रेक करने दीजिए, फिर हम लोग सेल करेंगे। चलिए अभी हम लोग स्टॉक्स देख लेते हैं। पहला स्टॉक है हैवेल्स। हाँ, और एक पॉइंट है, मैं कल लाइव ट्रेडिंग एंड ऑल ये प्लान नहीं कर पाऊंगा, मैं ट्रैवल कर रहा हूँ, लेकिन आज का लाइव ट्रेडिंग बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग था, बहुत अच्छे ट्रेड्स दिख रहे थे, इसके लिए मैंने आप लोगों को बताया और बहुत सारे पॉइंट बताया, किस तरीके से प्रोबेबिलिटी, किस तरीके से एक्सपायरी, किस तरीके से सेलर बायर सोचता है, ये सारे पॉइंट आप लोग सीख सकते हो, कुछ ना कुछ आपको सीखने मिलेगा। तो यहाँ पे अगर आप लोग देखोगे हैवेल्स के अंदर आपको दिख रहा होगा, यहाँ से थोड़ा सा बेयरिशनेस है, कंटिन्यूसली इसी प्राइस में आकर रिवर्स होता है, फिर आया फिर रिवर्स हुआ। आज भी थोड़ा सा ऐसा डाइसी क्लोज दिया है, लेकिन अगर इसके नीचे आता है तो एक सेल ऑफ फिर से मिल सकता है 1175 या फिर 1174, 73, ये सारे लेवल हम लोग का प्लान होना चाहिए सेल करने के लिए। पाँच से छः रुपये स्टॉप लॉस होना चाहिए, वन टू मिनिमम हम लोग का टारगेट रहेगा। नेक्स्ट स्टॉक है ओएनजीसी। अगर आप लोग देखोगे एक बेयरिशनेस आपको यहाँ पे दिख रहा होगा, एक एम पैटर्न फॉर्मेशन था, अदानी पोर्ट्स में भी था, अदानी पोर्ट्स में बहुत अच्छा प्रॉफिट मिल चुका है। जितने लोग पोजिशनली शॉर्ट किए हैं मेक श्योर कि नहीं आपका स्टॉप जहाँ से सेल किए हो उसके नीचे थोड़ा सा स्टॉप लॉस डाल देना है, क्योंकि आज बहुत अच्छा मोमेंटम ऑलरेडी वो कर चुका है और थोड़ा बहुत रहेगा टारगेट मिलने के लिए, तो हम लोग अभी और लॉस नहीं कर सकते, क्योंकि एक स्टॉक आपको अगर अच्छा प्रॉफिट दे चुका है तो ये होप में मत रहना। जैसे आज, आज का मार्केट अगर आप लोग यहाँ पे देखोगे एक मोमेंटम दिया था समवेयर अराउंड इसी लेवल के आसपास एक मोमेंटम दिया था, यहाँ से मोमेंटम दिया, 400 भी क्रॉस किया, 500 गया, 700, 600 समथिंग मोमेंटम किया। इसके बाद भी बहुत सारे लोग यहाँ पे बाई कर लिए होंगे सी, लेकिन इसको होल्ड करके रख गए होंगे कि नहीं, ये सोचकर आज जैकपॉट चला जाएगा। यहाँ पे आप खुद सोचिए मार्केट सुबह से वॉलेटाइल है, मार्केट पहले नीचे गया, फिर ऊपर गया, फिर नीचे गया, फिर यहाँ पे गया, तो दैट मीन्स कहीं ना कहीं स्ट्रेंथ नहीं मिलेगा। स्ट्रेंथ कहाँ पे मिलता है? जहाँ पे थोड़ा सा साइडवेज गया, फिर ब्रेकआउट दिया, ये कंटिन्यूएशन हो जाएगा। लेकिन अगर मॉर्निंग आवर से दोनों साइड अगर मोमेंटम हुआ है तो बड़े टारगेट के लिए वेट नहीं कर सकते, तो ये गलती बहुत सारे लोग करते हैं। तो मेक श्योर कि नहीं आपका अगर प्रॉफिट एक अच्छा खासा मिल चुका है one is to three, one is to four, वहाँ पर लॉस नहीं करना चाहिए। सिमिलर केस अगर आप लोग अदानी पोर्ट्स के अंदर अगर आपको प्रॉफिट मिल चुका है तो make sure trailing stop loss डाल दो, सो दैट एटलीस्ट आपको लॉस नहीं होगा। ओके, तो चलिए अभी हम लोग नेक्स्ट स्टॉक देख लेते हैं। ओएनजीसी बहुत अच्छे लेवल पे है, 152 के आसपास हम लोग इसको प्लान कर सकते हैं या 153 के आसपास।
दो से तीन रुपया स्टॉप लॉस होना चाहिए, वन टू मिनिमम हम लोग का टारगेट रहेगा। नेक्स्ट स्टॉक है टोरेंट फार्मा, अगर आप लोग देखोगे बहुत ही अच्छी जगह पे अपने आप को होल्ड कर रहा है। आज अच्छे लेवल पे क्लोज हुआ है, फिफ्टीन हंड्रेड के ऊपर क्लोजिंग देना स्टार्ट हुआ है, यहाँ पे स्विंग है, तो अगर ये क्रॉस करेगा तो फिफ्टीन हंड्रेड फोर्टी तक भी जा सकता है। तो फिफ्टीन हंड्रेड ट्वेंटी टू के ऊपर हम लोग इसको प्लान कर सकते हैं। सेवन टू एट रुपीज़ का स्टॉप लॉस होना चाहिए, वन टू मिनिमम हम लोग का टारगेट रहेगा। आई होप ये सारे पॉइंट आप लोगों को समझ में आ रहे होंगे। वीडियो चला लाइक एंड शेयर। अभी के लिए इतना ही, थैंक यू.